अध्याए पाँच और हनन्याय नाम एक मनुष्य और उसकी पत्नी सफीरा ने कुछ भूमी बेची और उसके दाम में से कुछ रख छोड़ी और ये बात उसकी पत्नी भी जानती थी और उसका एक भाग लाकर प्रेड़तों के पाउं के आगे रख दिया परंतु पत्रस ने कह ए हनन्या शैतान ने तेरे मन में ये बात क्यों डाली है कि तू पवित्रात्मा से जूट बोले और भूमी में से कुछ रख छोड़े जब तक वो तेरे पास रही क्या तेरी ना थी और जब भिग गई तो क्या तेरे वश में ना थी तूने ये बात अपने मन में क्यों फिर जमानों ने उठकर उसकी अर्थी बनाई और बाहर ले जाकर गार दिया लगभग तीन घंटे के बाद उसकी पतनी जो कुछ हुआ था ना जानकर भीतर आई तब पत्रस ने उससे कहा मुझे बता क्या तुमने वो भूमी इतने ही में बेची थी उसने कहा हाँ इतने में पत्रस ने उससे कहा ये क्या बात है कि तुम दोनों ने प्रभु के आत्मा की परिक्षा के लिए एका किया देख तेरे पती के गारने वाले द्वार ही पर खड़े हैं और तुझे भी ब पर पाया और बाहर ले जाकर उसके पती के पास गार दिया और सारी कलिसिया पर और इन बातों के सब सुनने वालों पर बढ़ा भैच आ गया प्रेईर्टों के हाथों से बहुत चिन्न और अद्भुत काम लोगों के बीच में दिखाये जाते थे और वे सब एक चित होकर कठे हुआ करते थे परंतु औरों मेंसे किसी को ये हयाब ना होता था कि उनमें जा मिले तो भी लोग उनकी बढ़ाई करते थे विश्वास करने वाले बहुतेरे पुरुष और स्त्रिया प्रभू की कलीसिया में और भी अधिक आकर मिलते रहें यहां तक कि लोग बीमारों को सडकों पर लाला कर खाटों और खटोलों पर लिटा देते थे कि पत्रस आए तो उसकी छाया ही उनमें से किसी पर पड़ जाए यरुशलेम के आसपास के नगरों से भी बहुत लोग बीमारों और अशुद आत्माओं के सताए हुऊं को लाला कर इकठे होते थे और सब अच्छे कर दिये जाते थे तब महायाजक और उसके सब साथी जो सदूक्यों के पंथ के थे डहा से भर कर उठे और प्रेजितों को पकड़ कर बंदी ग्रह में बंद कर दिया परंतु रात को प्रभू के एक स्वर्ग दूत ने बंदी ग्रह के द्वार खोल कर उन्हें बाहर लाकर कहा के जाओ मंदिर में खड़े होकर इस जीवन की सब बातें लोगों को सुनाओ वे ये सुनकर भोर होते ही मंदिर में जाकर उपदेश देने लगे परंतु महायाजक और उसके साथियों ने आकर महासभा को और इसरालियों के सब पुरणियों को इकठे किया और बंदि-ग्रह में कहला भेजा के उन्हें लाए परंतु प्यादों ने वहाँ पहुचकर उन्हें बंदि-ग्रह में ना पाया और लोटकर संदेश दिया के हमने बंदी-ग्रह को बड़ी चौक्सी से बंद किया हुआ और पहरे वालों को बहार द्वारों पर खड़े हुए पाया परंतु जब खोला तो भीतर कोई न मिला जब मंदिर के सरदार और महायाजकों ने ये बातें सुनी तो उनके विशे में भारी चिंता में पड़ गे के ये क्या हुआ चाता है इतने में किसी ने आकर उन्हें बताया के देखो दिने तुमने बंदीग्रे में बंद रखा था वे मनुष्य मंदिर में खड़े हुए लोगों को उपदेश दे रहे हैं तब सरदार प्यादों के साथ जाकर उन्हें ले आया परन्तु बर्बस नहीं क्योंकि वे लोगों से डरते थे कि उन्हें पत्थर बाना करें उन्हें उन्हें फिर लाकर महा सभा के सामने खड़ा कर दिया और महा याजक ने उनसे पूछा क्या हमने तुमें चिता कर आग्या न दी थी कि तुम इस नाम से उब्देश न करना तो भी देखो तुमने सारे यरुशिलम को अपने उब्देश से भर दिया है और उस व्यक्ति का लहू हमारी गर्दन पर लाना चाहते हो तब पत्रस और प्रेडितों ने उत्तर दिया कि मनुष्यों की आग्या से बढ़कर परमेश्वर की आग्या का पालन करना ही कर्तव्य कर्म है हमारे बाब दादाओं के परमेश्वर ने येशु को जिलाया जिसे तुमने कुरूस पर लटका कर मार डाला था उसी को परमेश्वर ने प्रभु और उध्धरक ठेरा कर अपने दाहिनी हाथ से सर्वोच कर दिया कि वो इसरेलियों को मन फ्राव की शक्ति और पापों की शमा प्रदान करे हम इन बातों के गवाँ हैं और पवित्र आत्मा भी जिसे परमेश्वर ने उन्हें दिया है जो उसकी आग्या मान दे ये सुनकर विजल गए और उन्हें मार डालना चाहा परंतु गमलियल नाम एक फरीसी ने जो वेवसापक और सब लोगों में माननी ये था न्याया ले में खड़े होकर प्रेरितों को थोड़ी देर के लिए बाहर कर देने की आग्या दी तब उसने कहा हे इस्राइलियो जो कुछ इन मनुष्यों से किया चाहते हो सोच समझ के करना क्योंकि इन दिनों से पहले थियोदास ये कहता हुआ उठा कि मैं भी कुछ हूँ और कोई चार सौव मनुष्य उसके साथ हो लिए परंतु वो मारा गया और जितने लोग उसे मानते थे सब तितर बितर हुए और मिट गए उसके बाद नाम लिखाई के दिनों में यहुदा गलीली उठा उसने कुछ लोग अपने ओर कर लिए वो भी नाश हो गया और जितने लोग उसे मानते थे सब तितर बितर हो गए इसलिए अब मैं तुमसे कहता हूँ इन मनुष्यों से दूर ही रहो और उनसे कुछ काम ना रखो क्योंकि यदि ये धर्म या काम मनुष्यों की ओर हो तुम मिट जाएगा परन्तु यदि परमेश्वर की ओर से है तो तुम उन्हें कदापी मिटा ना सकोगे कहीं ऐसा ना हो कि तुम परमेश्वर से भी लड़ने वाले ठैरो तब उन्होंने उसकी बात मान ले और प्रेडितों को बुला कर पिठवाया और ये आग्या दे कर छोड़ दिया कि येश्व के नाम से फिर बाते ना करना वे इस बात से आनंदित होकर महासभा के सामने चले गए कि हम उसके नाम के लिए निरादर होने की योगे ठैरे और प्रती दिन मंदिर में और घर घर में उपदेश करने और इस बात का सुसमाचार सुनाने से कि येश्व ही मसेई है ना रुके